तो पिवर्टेवल का डेफिनेशन देखा जाए तो पिवर्टेवल का सिंपल डेफिनेशन है कि we can use पिवर्टेवल 4, analyze the data, summarize the data, and represent of the data. उससे पहले हम रिपोर्ट के बार में पढ़ते हैं कि हमाएं रिपोर्ट क्या होता है. आप रिपोर्ट की बात करें, तो रिपोर्ट होता है summary of the data, अगर रिपोर्ट की definition माँगें तो आपके पास raw data होता है, उसमें आप बोल सकते हैं कि report is the summary of the data, report एक summary data की summary होता है. ठीक है? ठीक है? तो चलिए हम इसका use करते हैं, तो data को हम पहले select करेंगे, अब pivot table लगाने के data की selection जोड़ी है कि नहीं है, यह इस पे सबसे पर इच पास आती है, तो pivot table की लिए data की selection जोड़ी है, तब ही जोड़ी है, जब आप का data का data कहीं पे break है, sequence नहीं है, break है इस तरह से, अगर data इस तरह से break हुआ, तो आपको pivot table पे selection करनी पड़ेगे, बढ़ना pivot table आपका सिर्फ इतना ही data लग जाए, तो कि pivot table लगाने से पहले हो, control एनों तकी current region से चलता है, अगर data बीच में कही पुरी की row blank है, तो आपको manual data select करने पड़ेगे, नहीं, कहीं भी sequence break नहीं है, आपका continue है, तो आपको selection करनी की ज़रूरत नहीं है, आप इसको बिना selection किये भी pivot लगा सकते है, अगर आपके बाद 2013 है, तो आपके पास यहां पे आता है recommend pivot, यह pivot को recommend करता है कि आपका pivot, इस particular data में किस तरह का pivot होना चाहिए, जो select रोगे, वो pivot आपको यहां निकाल कर देगा, नहीं तो आप, क्या हुआ, तो आपको क्या होगा, कि अपने हिसाब से row and column को set करना पड़ेगा, ठीक है न, और recommend पे अब pivot table क्या करता है, कि आपकी इस आप से set कर देता हो, जैसे मैंने इसको select कर दिया, ok किया, तो automatically इसने set करके इडिल डा दिया दिया, ठीक है, सब्सक्राइब करना पड़ता है, कि आप आपका software नहीं है, पिताब के बास, हर दिन आपको install करना पड़ता है, क्या, हर दिन नहीं करना, लॉंच कर रहा होगा, अच्छा, हो सकता है, प्रॉलम हो, तो मैंने बताया कि यहां पर जो होता ना, आपके 2013 के पीवर्ट में, आपके पास होता है, सिर्च टू डेस्ट अब यहां, सुरी माफ किजिएगा, recommend pivot table, तो pivot table, तो क्या होता है, जो data आप select करते हो, तो आपके पास pop-up आता है, में आपको recommend करता है, आपके data का कॉर्डिंगे 15 जो है न, पीवर्ट table recommend करता है, जो पीवर्ट आपको पसंद है, ओ पीवर्ट को select कीजिए, और apply कर दीजिए, ओ सेम पीवर्ट आपको लगा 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 आ जाता है, तो हमें ट्रेकर नहीं पड़ेगा कि वहां से वहां ट्रेकर वहां करने की जुरूद में अपने आप बना बनाया जाता है, जैसे कि यहां पर आप देखने हो आ गया, अगर खुद के बनाना चाहो, तो जाब पीवर्ट टेवल इंसर्ट करते हो, तो आपके बास इस तरह का जो है ना एक बिंडो आता है, और साइड में आपके जितने भी कॉलन्स है, वो कॉलन्स यहां पर दिखते, एक चित ध्यान दखीएगा जब यह पीवर्ट टेवल यूज किजिएगा तो, क्या, आपका कोई भी हेडिंग ब्लैंक नहीं होना चाहिए, हलो, हमस्का, हां शन् अगर आप मुझे आदे गिंते बाद पूछे तो, महरवानी होगी है, साथ बचे के बाद, हां, हां, तो, यहां पर आप जो है, अपने हिसाब से, यहां पर एक एक करके, आप क्यूरी को यहां पर रखते चले जाने हैं इसको, जैसे कि अगर मुझे, परे डिपोर्ट चाह कि यह क्या से आपको, मैं चाहिए रिपोर्ट कि किस बंदे ने ओवर रॉल क्या कॉन्टिटी बेशी है, तो हमें जैसे पीवट को सेलेक किया और नेम को सेलेक करना है, और इसको ड्रैक करना है, रो वाले हिम्टर में, हम रो में करेंगे, यह रो बाई जाएगा, तो पीव अलग-अलग है, इसलिए यहां पर बॉलम होगा, या फिर हम कॉलम में उठाया कर रखेंगे, तो कॉलम बाई जोगा, रो में रखेंगे, तो रो बाई जोगा, तो आप अपने कॉर्डिंग चूज कर सकते हो, डेटा आपको, आप जो इंपोर्ट बनाना चाहते हो, कैसा च बाई डेफोल सम तभी आता है, जब आपके इस पर डेटा के अंदर में कोई टेक्स नहीं होता है, पूरा अपर नंबर होता है, अगर टेक्स कोई भी एक भी है, तो आपको यहां पर काउंट आएगा, तो उसको चेंज कर सकते हैं, कैसे चेंज करो कि डबल क्लिक करो, पॉ पॉइन बाउगा, तो इस सब्सक्राइब करने है, चेंज करने में पर केशन, पर कीजिए, और यहां पर एगरा यहां पर बाइट कलीक कर से बाइगा, तो सिर्फ शूमिय नहीं, ऐलेगा, जी मारी मालोच का बाएबेरेज चाहिए, यह बहृत कॉबलम होता है, अगर सिस् सब्सक्राइब करता है कि इस पर्टिकुलर क्या होती है कि उनकी प्रॉलम क्या होती है कि उनको पता नहीं होता है कि इसमें कौन सा डेटा आएगा चैनल पता है तो ंंकी पॉलम होती कि सब्सक्राइब करते हैं तो ही जिया करते हैं तो वो by default text होता है कि जो हम single code से use करते हैं single code लगा कर जो use करते हैं data को जो लगाते हैं इस format में data हमारा आ जाता है और इसमें problem क्या होती ही कि मेरा जो हमारे जो mathematical formulas है वो इसको नहीं समझ पाते हैं जी खासर कि problem जो zero आता है सामने तब आती है तो उसको value में convert करने का दो तरीका है एक तरीका है formula का तब यहां पे आप value का formula अपलाई करोगे तो यह आपको value में convert करनेगा पहली solution तो यह है दूसरी solution यह है कि आप उसको data को पूरे column या data को select करो data menu वार में जब आप जाएंगे तो आपको एक option मिलता है text to column text to column को पे click कीजिए और just finish पे click कर दिए और कुछ करने के ज़रूरत नहीं है just finish तो आपक अपक अन्वार्ण हो जाएगा लेकिन just format चींज है अगर इसके अंदर में कोई text के character दले हुए है तो आपको दोनों के दोनों medium नहीं convert कर पाएगा number जैसे कि space दला हो जैसे कि dash दला हो double dot दला हो single dot तो convert हो जाएगा double dot दला हो, double comma दला हो ऐसे चीजों पर नहीं कर पाएगा space दला है तो आप trim से clear कर सकते हो तो double dot दला हो, double dash दला हो तो नहीं कर पाएगा वो तो फिर वो आपका rough data हो जाता है फिर उसको data clearancy method में manually साफ करना पाएगा नहीं कर दे सकते हैं नहीं कर दे सकते हैं और error आजाएगा इसमें अगर value का फिर माला होगे तो यह आपका value आपका यह आपका value आपका क्योंकि value formula टेक्स को नहीं convert करता है double dot लग गया इसमें टेस्ट यह भी से लिए डिफाइंट चीज़े लिए एक्सप करता है यह value formula यह आपकी टेक्स करना फार्मला हो accept करता है only for format इसका format change cell की formatting change है क्योंकि हम right click करके format cell में करते है न वो change है तो उसको convert करता है cell में जो text है उसको convert नहीं करता है वो ऐसा नहीं करेगा कि double dot को हटा के single dot कर देगा नहीं ऐसी इसमें पगामी नहीं है उसमें आपको data cleansing यूज करना परेगा तब जाके होगा data cleansing एक process है वो मैं आपको सम्झाओंगा कि कोई command नहीं है कोई formula नहीं है एक तरीका है back to pivot पीवट ठीक है ठीक है उसके बाद अब next जो मैं पास काता है कि इसमें हमने sum of quantity डाल दी अब इसको copy करके पेस करके अपनी हिसाब से यूज कर सकते है लेकिन माल लेजिए माल लेजिए कि मुझे अगर average quantity हटाता हो लेकिन मुझे चाहिए कि कि इस बंदेर ने किस city में क्या average amount पे सेल किया है तो मैं city को उठाके column में रख सकता हूं तो इस तरह से column wise और row wise हमारा data आ जाएगा column wise and row wise data आ जाएगा ठीक है सिराजी आप इस तरह से रख सकते हैं यहां पर कि हम इस city को उठाके name के नीचे रख सकते हैं तो name के नीचे रख सकते हैं तो name के नीचे रखने से क्या होगा कि ऐसे यह इस तरह से बनके आएगा इसमे और फायदा है कि इसमे जो plus minus column spend होता है उसको select करके इस तरह से नेम बाइस तरह चाहिए ना एक साथ करना है तो आप इसमें अलाइज में चले जाओ यह आता है माइनस एक साथ आपका क्रोर जाता है तो यह अगर नेम उपर होगा तो नेम पहले आगा फिर इसके नीचे सीटी आगा तो सिक्योंस होदा है मैं माइनस देखो प्लस करोगे तो पूरा पूरा खुल जाएगा माइनस करोगे तो बदन जाएगा क्लोशिन इसका यह जोता है जिसे हो गया आप मैंने वेज दिया आप किसी को मैं इंक हमारा ठीक है ना अगर रोज वाले इसके बहुत सारे हैं तो यह सारे कटे हो जाएंगे क्या अगर एक एक करके जैसे जैसे डालते जाएंगे जैसे जैसे जिलते जाएंगे है हलो है हाँ आपका है अब है आपका है यह यह फोन अभी तक ही लिया नहीं है यह फोन लगा कर देखिये है अब कर लेफटों पर डेस्टों बैख मैं बोला हका लेफटों यह करें अब डेस्ट्प यहिश्य कर रहे हो है खंचे इस अब लेफटों यह करें डेस्टों कर रहे हैं नहीं नहीं आपने कम्प्वीटर और जिया आपने सलेक कर रिखा है ना आप लैपटप यूज़ कर रहे हैं ठीक है मितलब कि मैं बुलाओं कि आपने आपने मुजीला पर चला रहे हैं उसको आपने कंप्यूटर और यूज़ कर लिए और दूसरा चीज़ आपका इंटरनेट काफी स्लो है यहां पर दिखा रहा है मुझे अभी आप आफ लेंज ले गया है इसलिए प्रॉलम में हो रही है अगर इंटरनेट आपका सही रहता तो प्रॉलम इसलिए नहीं होती आपको करते हैं तो इसका यूज्ज करते हैं तो यहां से इस को कॉल्सक्तु कर सकते हैं यहां में तो इहां पे अगर मलें प्रॉब्ब किया होती इसको कोपी कर्गे किस रीज ऑर कोपी स्टिर नहीं है। कहीं पेरिती और सब्सकें करने के बात तो आइएनगे क्युम्त करने हैं और मुश्क्री जाते हैं कौन सा नेम है और कौन सा रो आपका city है तो मैं चाहता हूँ दोनों अलग-अलग column में हो पहले column में name आए दूसरी column में city है तो उस case में मैं right click किया right click करने के बाद मैं pivot table option पे गया और यहाँ पे हमारे पास आता है और इसमें display और display में आप select कीजिए और यहाँ पे हमने डिस्प्लेय पे गया और यहाँ पे हमने चलेक कर दिया classical pivot table layout तो दोनों इस तरह से अलग-अलग अब यहाँ पर प्रॉब्लम आगी कि सब का total नीचे दिख रहा है आपको तो सब total गाते हैं अगर यह रखना जाया तो रखाए है अगर अगर वाइट क्लिक किया तो इस तरह से आगे ना कि फहले कॉलन में आपका नेम आ गया दूसरे कॉलम में सीडिया कर तीस अगर जहां पर आपको दो कॉलम का डेटा ता वहाँ तीन कॉलम हो गया अगर इस पर सेलेक्ट करो राइट क्लिक और इस पर मैं यहां से यहां प्राता है सब टोटल नेम इसको अंचेक कर दिया आपकी आवास कटरी ऐसा तो नहीं है आपके नेटवर्क तोड़ा सा कुछ इश्यू आ रहा है महमद जी आपको भी आवास की प्रॉलम आ रही है कि आपके नेटवर्क की स्ट्रेंट डाउनोड ही फिर पड़ रही है कि वह सब्सक्राइए एक मेल की एक मेल की इस घर से क्लास लेड़ाओ ने मेरे पास उतनी सेंटर में देगा मेरे पास हाइए इसका ह्टिक तक है लेकिन उतना होने बने है हो एक गरत एक मुंक्राइए इसका है है हुआ है अब से योगा बेसिकली मेरा जो रूम है ना साउंड पूफ रूम है तो अब में द्रवाजा बंद कर देता हूं तो सिंगनल नहीं प्रॉलम हो जाती है तो इस तरीके से तो यह समझ मैं आपको तो यहां पर क्लासिकल पीवट टेबल लियाओट को सिलेक कर लिजिए या फिर आप यहां पीवट टेबल पर जाएंगे ना तो अनलाइज पर आपके पास जो कि यहां पर आपसें होता है कि असरी माफ किजिए अनलाइज पर के मैं नहीं डिजाइन पर चाहिएगा तो वहां पर आपका आता है इस टेबलर फॉर्म आता है या टेबलर फॉर्म आता है यह यह जो ती दो अप्सन से दुनों से कोई सेलेक कर लिजिए कि आता है आपके को तो पर के आपका लिजिए अपने पूछा था कि अगर मैं रों को स्यूच करें तो तो अगर मैं आपका city आजाए गा एप दूसरे वह आप करो जाएगा देखिए है यहां दूसरा अगर आप data को short करना चाहते हो तो यहां पर short पर जाके अपना data को भी short ascending descending mere short कर सकते हो फिल्टर करना चाहते हो तो यहां पे फिल्टर लगे हैं अपने साफ से फेल्टर्स कर सकते हो यहां भी फील्टर से अपने हिस 안에 ऐसाम से फिल्टर उन्पर सकते हो इक और प्रॉलम मैंती है इसको स Pourquoi स्लैक्ट की जी अगर मैं नॉर्च करता हूं इसको माल लिजए क्लिक करो और पीवट टेबल आप्शन में चले जाए और वहां पे मर्ज पे क्लिक कर दिया तो देखिए मर्ज कर दिया मर्ज वो डारेक्टी यहां से मर्ज करोगी तो मर्ज नहीं होगा आपको मैनुली वहां से जाकर मर्ज करना पड़ेगा यहां फिर अगर मर्ज में ना करो दूसरा हमारे बास हाता है जो कि 2013 का फीचर है डिजाइन में आपके बास होता है रिपोर्ट रिपीट और लेव आइटम दे लेवल यह क्या होगा फिर डिपीट हो जाएगा अब चाहो तो इसको हटा भी सकते रिपीट दूसरा यहां पर आता है ब्लैंक अगर आप इंसौर्ट ब्लैंक लाइन आफ्टर इच आइटम करना चाहते हो इससे क्या फैला होगा जैसे एक आइटम खतम होगा यहां पर एक ब्लैंक रोइन सोट हुआएगा हां तो यह रिपोर्ट को अपनी साब सब्सक्राइब दिखाना चाहते हो उस पर डिपेंड करता है कि आप क्या करो एक चीज और होती है इसमें कि अगर में किसी जो हमार रिजल्ट आता है उसकी रिजल्ट पर मैं डवल क्लिक किया जैसे में डवल क्लिक करूंगा वह क्या है कि कोई पैस हो गया है कि से चार बड़ कि चार बड़ नहीं है अलग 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 है इसलिए और मैं इसलिए बिसली डेटा में एक हीरा कोपी पेस कर रखा रहा है इक हीरा को रिपीट कर रखा है हिए तो अब इसमें क्या होता है कभी कभी हमें डेटा मालों झीटि वाइद करने तो आप की करोगी तो का विदिककत हो इसा स्थी रख दिया ये जा रख दिया और यहां एक एकई करके हां पे डवल क्लिक करेंगे तियां पे सिटिका अगया ठीक है फिर मैं इस पर किलिक करूँगा यहांutes का आगया अगया किलिक करें गाएप Kरें यहां लग अलग जायईगा जूब है यह पिर हम जिसे अब चाहिए जालें आप चाहिए देबल सॉप्सिंज नो नांच लह न किलिक कर यह पीवर कें इंट टेल अब मैं डबल क्लिक करूंगा तो अब मिना डेटा नहीं देगा करते हो तो नई शीट पे अपने आप बनाता चाना जाएगा हमें हमें क्या होता था कि मुझे डेटा जो है ना आगे फावड करना होता साफ्साबर से डेटा नां लोड करताथ जो कि लाकों में होता था फिर इसके element बेर इसके एरियो कि साफसे हठी रिạtज को झिकर था तो में अपार बाख स्ड़ेटा था तो मेरे ऑपार न या कि दव था पूरे फूरे फडाब होता था ब्लता पूरे एक काफी मत और जहाना द कि इसके यूज कर सकते हो और एक चीज और ध्यान रखिएगा पिवर्ट के सांथ पिवर्ट का डेटा सेब होता है अगर मैं C21 को डिलीट कर दू ना फिर भी आपका पिवर्ट करेगा अगर आप डेटा में कोई चेल्जिंग करते हैं कोई बीचेल्जिंग करते हैं कोई चेल्जिंग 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 करते हैं कोई है चेंज होगा है ठीक है तो दूसरा अगर आपने कोई नई डेटा एड़ कि दे मालेजे मैं नया सीटी एड़ कर रहा हूं यहां पर नीच नंबर और सीटी में मैंने दे दिया मालेजे यहां पर नाम देता हूं में उदय और सीटी में मैं दे लिया यहां पर मैं राइपूर राइपूर नहीं रेशिटी इसमें अब आपकी इस डिपोर्ट पर रेश्ट करने से नया सीटी एड़ नहीं हूं क्यों क्यों पिवट के रेंज से बाहर है तो आपको पिवट का रेंज अपडेट करना पड़ेगा कैसे करोगे आप जाएंगे यहां पर आता है चेंज डेटा सोर्स उस पर क्लिक करेंगे और अपने डेटा बेस को दुबाला से री स्लैक करेंगे ओके करते हैं अगर आपने ब्लैंक रोज सेलेक्ट कर लिया तो यहां पर दिखाएगा ना एक ब्लैंक का कॉलर्ण बनके आ जाएगा यहां अपने तरीके अपनी आपने अपने सुद्धा है ठीक है तो रिफ्रेस करने के लिए आपको यूज करना पड़ेगा पीवट को अपडेट करने के लिए जबी होता है यहां दखिएगा तो यह उड़िए इसमें तो इसमें आप किया कि जी इस टेवल डेटा में आपको बेज रहा हूं या पर आपके पास इससे बेटर डेटा है उस पे चले जाएए आप प्रिवट के मुझे तक्रिमन दस डिफरेंट डिफरेंट इग्जामपल बताएए फिर कल हम आपको प्रिवट पे कल्कुलेशन करन एडवंट शाम आपकी दर्वट लिफरेंड रमेस में खेंगे तो आपको द आपके प्रिफरेंट प्रिश्न आपकोन सुख़ेंगे तो आज बवर्ट के दिगरेशन के नों सक्राइए अग्र शाच जुकुलेशन पर c dupe लिफ ए टिष्काषै को आपको आपके इसको तो थोड़ा माइंड से वह जाता है तो पिछला एक पर रिवाइस करवा दिया करें ठीक है जरूर आज की क्लास मेरे को थोड़ा पैसो तो आता है लेकिन वह वाइस इतनी ब्रेक हो रही थी थोड़ा आज रिकॉर्डिंग्स आपको फेज देता हूं आपको मिल जाएंगा रिकॉर्डिंग्स सर्थे आपकी सारे डेट वाइस होगी आप रिखेगा आपको वीडियो आपको इसमें नहीं दिखेगा आपको सबस्क्राइब कर एक है कि गल्ग कर दिए कि आपको मेल नहीं किया उग नहीं है तो आप पैसे कुल है और गल्गी है नहीं पिल्टर लगा है कि कि अब मुझे ध्यान से नहीं किसमें आप भी है अब है कि वह त्री के ना ओकर आपकी वीडियो से वो रहे हैं आपको अब ही नहीं मिलेगी